नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर राज़ेश कंबायत है, मैं वर्तमान में संयुक्त निदेशक के परपर हूँ, पंडित सुंदरलाल शर्मा, केंद्विय व्यावसाइक शिक्षा संस्तान जो भुपाल में स्तापित है, वहाँ पर मैं कारियर करता हूँ. सबसे पहले, आज जो हमारी एक चर्चा है, कि पूर्व व्यावसाइक शिक्षा, जो खक्षा छे से लेके आठवी तक जो हम लोग इंटर्ड्यूस कर रहे हैं, उसके संबन में, आज हम लोग एक परिचर्चा यहाँ पर रखी हुई है, और मुझे बताते हुए बड़ा मेरे दोसाती है, डॉक्टर विनेश वरूप महरोत्रा, जो प्रोफेसर और हेट है, हमारे संस्तान में, और मेरे साथ, और मेरे एक सीनियर कलीग है, डॉक्टर आरके पाठक, वो भी जो है, मेरे साथ, पेसे सी आईवी भोपाल में कारे रहत है, दोस्तों, आप सब भी जान जो पाठक के साथ-साथ, हमारे पास एक यूनिक अपॉर्चिनिटी हमारे साथ है, कि जहां हमारी जो लोक-sankया, उसमें सबसे बड़ी लोक-sankया की भागी-दारी है, वो हमारी यूवाओं की है, भारत- एक ऐसे सब प्रदेश पुरे विश्वों में, जहां सबसे बड़ संक्या में युवाओं की भागीदारी है. इन युवाओं की भागीदारी को और सुनिशित करने के लिए भारत सरकाद दोरा कई सारे प्रयोजन किये जा रहे, कई सारे योजनाए बनाई जा रही है और जैसे आप जानते कि स्किल इंडिया के तहट काफी मजबूती के साथ इन युवाओं को कौशल आधरी शिक्षा देने की व्यवस्ता की जा रही है. इसी परिदिक्ष्ट्रम में हम चाहते हैं कि ये पूर्व व्यवस्ताइक शिक्षा जो है स्कूलों तक पहुचाई जाए. और क्लास सिक्स से लेके क्लास आठवी के जो विद्यारती है, अक्रोस इंडिया, उनको जो है पूर्व व्यवस्ताइक शिक्षा के बारे में बताए जाएगा. चली आज जानते हैं कि ये पूर्व व्यवस्ताइक शिक्षा होता क्या है, उसके फाइदे क्या है, उसे किस तरह से हम सुचालित कर सकते हैं, तो मैं सबसे पहले रिक्वेस्ट करूँगा डॉक्टर महरोता सर को, क्या आप थोड़ा सा विस्तार से हमको बताए, कि पूर्व व्यवस्ताइक शिक्षा होती क्या है? जैसे आपने कहा कि युवाओं को हमें व्यवस्ताइक शिक्षा देनी हैं, जिससे कि हम उनको इतना सक्षम बना सकें, ऐसे कौशल दे सकें, कि वो आगे चलके अपना या तो खुद का रोजगार स्थापित कर सकें, या उनको नौकरी मिलने में असानी हो. तो पूर व्यवस्ताइक शिक्षा का जो महत्व है वो ये है कि छटी, साथवी, आठवी में जब बच्चे आते हैं, तो उनको ऐसी हम शिक्षा दे, जिससे कि उनको कार आधारित, जो भी एक्टिविटीज हैं, वो वहाँ पे करें, और उससे उनको ये समझ में आए कि वर कि बाहर आउकिपेशन कितनी अवेलिबल हैं, किस तरह के जॉब्स अवेलिबल हैं, और स्किल्स किस तरह के चाहिए इंडस्ट्री में, इस तरह का एक्सपोजर होगा, दूसरा इसका ये महत्व है कि अभी तक हम इसको वर्क एक्सपीरियंस या स्वी डब्लू के रूप मे जानते हैं, लेकिन उसमें क्या था, वो स्टैंड अलोन था, मतलब अलग से पढ़ाई जाती थी, अब हम क्या कर रहे हैं कि छटी, साथवी, आठवी में, पूर वियासाइक शिक्षा को समान सिक्षा के साथ जोड़ रहे हैं, तो जो जनरल एडुकेशन के टीचर्स हैं, ज जिससे क्या है कि हम ग्यान को कौशल के साथ जोड़ने में सक्सेस्फुल होंगे, और उससे टीचर्स का भी थोड़ा सा एक्सपोजर होगा, कि उनको ये पता लगेगा कि किस तरह के जॉब्स या स्किल्स जो चाहिए हैं इंडस्ट्री में, या वर्ल्ड आफ वर्क में, उ का जो हमारा डेवलप्मेंट हुआ है पिछले कई सालों में, उसके बारे में इसमें जानकरी दी जाएगी, इसमें स्किल्ड डेवलप्मेंट के बारे में विशेश दोर पे जानकरी दी जाएगी, और साथ-साथ ये मौडूल आपको बताएगा कि कैसे रोज मर्रा की जो हम हमारी शिक्षा वेवस्ता है, जैसे टीचिंग लर्निंग जो हम करते हैं, उसमें व्यावसाइक शिक्षा को कैसे हम जोट सकते हैं, कैसे इंटिग्रेट कर सकते हैं, ताकि जो है बच्चों को इन सब चीजों के बारे में जानकारी मिल सकेंगे, मुझे लगता है कि जब हम चाहिए, किस तरह की मेथड्स का इस्तेमाल करना चाहिए, चलिए हम पाठेकसर से रिक्वेस्ट करते हैं, क्या आप थोड़ा सा इसमें बता सकते हैं, कि एक थोड़ी देर एक एक अग्रिकल्चर के बारे में अगर जानकारी शिक्षक साजा करना चाहता है अपने विद्या गए उसको संचारिद करेंगे, तो सर जो हमारे रूटीन में जो सामान सब्जेक्ट हम पढ़ाते हैं, जैसे for example, साइंस में हम मनस्पत विग्ञान पढ़ाते हैं और उसके अंतरगत हम डिफ्रेंट तरह की चीजें, जैसे हमने कहा कि प्लांट्स पौदे हैं और उनके पार तरह की चीजें हम बताते हैं, अब साथ साथ हम यह भी बता सकते हैं बच्चे को, कि जिसमें हम इसकिल का जो हुनर का जो पार्ट है, उसको हम से जोड़ सकते हैं, उसे हम बता सकते हैं, कि आप इन पार्ट को कहां कहां प्रवर्धन में या प्रफोगेशन कहते हैं, प्रव तो रोज है गुलाब कहते हैं, गुडहल कहते हैं, चमेली, चांदनी और पौधे ऐसे हैं, जिनकी हम सिर्फ कटिंग लगा के, तो हम बच्चे को तने के वारे में बता रहे हैं, उस तने का उप्योग ये साख्वाओं का उप्योग हम उसको प्रिवर्धन में या प्रपोगे होगा कि इन पौधों को प्रपोगेशन के बाद हम क्या अर्निंग कर सकते हैं, तो वो नर्सरी का इसमें कंसेप्ट जोड़ सकते हैं, कि नर्सरी बच्चे नर्सरी में जाते हैं, बाहर से पौधे खरीते हैं हम लोग बाहर जाते हैं, तो यह सब इन्हीं की बिदियों के द मतलब है कि जो जर्मिलेट़ ग्रेंड सोते हैं जो उनकुरित हैं वीज होते हैं चार अच्छा वीज और होगा उच्छा यह बदिया अब सास में बता सकते हैं व्हें थेसे साथ साथ जो़ों से इंफेक्षन आ जाते हैं हीर्थ है जीन की बात है उसमें, तो ये जो स्वास्त सीड होगा, जो हम यूज कर रहे होते हैं, उनमें इस तरह के सूक्ष जीव होते हैं, या जो फंगस होता है, जो सर जाता है, और जो सरीर के स्वास्त के लिए नुकसान दायक होता है, तो साथ-साथ हम जर्मिलेशन, पर पर करना चाहें, तो और एक्टिबीटी दे बढ़ा सकते हैं, जर्मिलेशन में सारी ये पत्ती कहां से सुरू होती है, जर्मिलेशन में तो ये पौदा जाएगा, ये तना बनाएगा, पत्तिया निकलेंगी, इस पोर्शन से जर्मिलेशन से जर्मिलेशन से बिक्सित होगी, त उसे हिसाब से इन चीजों को हम बहुत तरह से हम जोड़ सकते हैं और तो मतलब छोड़ी-छोड़ी चीज़ है जब पत्ती है तो इसे पत्ती का उप्योग करते ही है तो हमने बहुत नहीं बता दी सर अब हम पत्ती से खाद बना सकते हैं यह भी जोड़ सकते हैं तो जैसे हम कि कुछ ऐसी crops हैं जुनको हम हरी खाद के लिए बनाते हैं उनके भी जड़ तनापती किसमें यू यू होती है हरी खाद में हैं अब हरी खाद से क्या होता है कि और गेनिक हमें material मिलता है कार्वनिक बदार्प ज्यादा मिलते हैं जो खेटी में खेटी बाड़े के लिए अच् एक भाशा का शिक्षक है, क्या बता सकते हैं कि एक भाशा का शिक्षक, या गणित का शिक्षक, या एक फिजिक्स का शिक्षक, कैसे अपने रोजमर्रा के टीचिंग लर्निंग में वेफसा एक शिक्षक को जोड़ा जा सकता है? जैसे हम सब जानते हैं कि language teachers होते हैं, चाहे वो अंग्रेजी का हो, चाहे हिंदी का हो, वो पढ़ाते हैं इतने साल से, लेकिन बच्चों में वो संप्रेशन कोशल या communication skills जिसे हम कहते हैं, वो डवलप नहीं हो पाते हैं, तो हमें जरूरी है कि हम activities कराएं स्कूलों में, जैसे कि रोल प्लेज होते हैं, तो उससे क्या होगा, जब बच्चे आपस में discussion करेंगे, या कुछ रोल प्लेज करेंगे, तो उनकी communication skills या संप्रेशन कोशल जो है, वो बहतर होगा, तो ये इस तरह से language teachers को पढ़ाना चाहिए, उस तरह अगर हम देखें, जैसे science teacher है, अब science teacher क्या कारे में अगर पढ़ा रहा है, तो वो बच्चों को लैम्प बनाना सिखाए, तो उससे लैम्प बनाने से क्या, उसको बच्चे को ये समझ में आएगा कि आगे चलके, ये भी एक ऐसा वेसाय है, जिसको मैं adopt कर सकता हूँ, और इसके साथ-साथ मैं और भी कई activities जो है, वो क तेनों को जोड़ना है, तो अगर हम productive activities को लेते हैं, 6-8 की सिख्षा में, जो classes, हमाई कक्षा 6-8 की जो सिख्षा की बात कर रहे हैं, तो उसमें ये तीनों चीजे समावेश हो पाएंगी, जो हमाहत्मा गांदी जी ने कहा था, उसको हम क्रियान्वन कर पाएंगे, और आगे तो ये समझ में आएगा कि हमें ये सब करने से, हाथ से करने से हम, dignity of labor बहुत important है, respect for work की जो बात करते हैं, environment के प्रती जो हमें हमारा दायत्व है, वो भी समझ में आएगा, तो इसलिए ये activity based learning हमें, 6-8 काक्षा में करवानी चाहिए, बहुत अच्छा, मुझे लगता है कि ये जो website शिक्षा है, इसका एक विद्यार थी के overall development में एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है, particularly एक self-confidence बच्चों में विकसित करने में, website शिक्षा बहुत हद तक मददगार हो सकती है, मैं चाहूंगा कि एक शिक्षक होने के नाते, आप उनको क्या ऐसे सुजावत देना चाहेंगे शिक्षकों को की जिसकी जो implementation में या उसको स्कूलों में implement करने में शिक्षकों को बहुत आसानी होगी, कुछ आपके सुजाव होंगे पाठक सर, कैसे किया जाए इसका अब हम लोग agriculture की बात कर रहे थे, जनरल हम बात करते हैं, जब सिक्षक से पूछते हैं, अप हमने सुजाव देते हैं कि आप जैसे गंबले हैं, गंबले में आप पौधे लगाएंगे, तो वही activity जो फील्ड पर करते हैं, identification of plant हैं, पचास गंबलों में पचास तरह के पौधे लगाए, उन बच्चों में caring about का development होता है, तो caring में इसकर क्या होता है, कि जैसे बच्चे पानी देंगे उसमें, उसकी growth देखेंगे, और सब चीजें देखेंगे, तो यह सब चीजें हैं कि हम उस चीज को कर सकते हैं, तो यह teacher के commitment है कि आपको जो भी resources हैं, उनका better utilization करना जाने हैं आप, हम यह निर्वर नहीं रहेंगे कि यह चीज होगी तब यह काम हम कर पाएंग करें और उनके बारें विपसाइक सिक्षक के महात तो है, और उसका कैसे हम उसका सुचार रूप से से चालन कर सकते हैं, बताएंगे तो यह सब चीज उनके लिए naturally helpful होगी, तो होगी करेंगे. आप भी कुछ संक्षित में कुछ अपने सुझाव देना चाहेंगे? मैं बस य से चेल्स के उपर भी फोकस करें. और उसके लिए उनको धेर सारी एक्टिविटीज की तैयारी करनी चाहिए, कि साल भर वो कौन-कौन सी एक्टिविटीज कराएंगे जिससे बच्चों में जिस तरह की learning होनी चाहिए. कौशल का विकास हो सकता है, जिन-जिन एरिया में, उ अगर हम छोटी सी nursery एक अपने स्कूल में स्थापित करें, तो बच्चों को शुरू सही पता लगेगा कि सॉयल क्या है, सीड कहां से प्रोक्यूर करते हैं, सीड प्रोक्यूर करने के बाद कैसे germination होता है, जैसे डॉक्टर पार्ठक बता रहे थे, उसके बाद जब पौदे तयार होते हैं, तो हम उसकी marketing कैसे करेंगे, किसको बेचेंगे, कौन हमारा customer होगा, उसके बाद अगर हम बेचते हैं, तो हमें पैसे मिलेंगे, तो हम उन पैसों को कैसे हम invest करेंगे, दुबारा से अपनी nursery में, और फिर हम अपनी nursery expand करेंगे, तो इससे क्या होगा, marketing skills भी vocational skills पर focus ना करके, हम बच्चों में business skills भी ले के आएं, तभी हमारे बच्चे उद्यम या उद्यमिता विकास के द्वारा, उद्यम बनेंगे, entrepreneurs बनेंगे, और अगर successful entrepreneurs बनना है, तो उन में इस तरह की पढ़ाई या हमें शिक्षा देनी पड़ेगी. तो दोस्तों आपने देखा कि पूर्व व्यावसाइक शिक्षा जो है, एक बहुत बड़ा रोल हमारे विद्यार्थियों के व्यक्तितवर्ड के विकास में बड़ा कारगर हो सकती है. और आपने आज भी देखा कि छोटी-छोटी activities के माद्यम से जो है, एक शिक्षा अपन से अगर शिक्षा अपने विद्यार्थियों को लाभानवीद करता है, तो वो दिन बहुत ज़्यादा दूर नहीं कि जब हमारा भारत जो है, एक विकसित देश होगा. दोस्तों मैं साथ सद ये भी बताना चाहूंगा कि हमारी जो संस्ता है, पंडित सुंदरला शर्मा कें जो संस्तान जो है, इन्होंने विद्यार्थियों को आने वाले करियर अपॉर्शनिटिस के बारे में भी इस माध्यम से बताएं और मुझे उमीद है कि ये जो पूरव विद्यार्थियों को ना केवल आपसा एक शीक्षा के बारे में बताएगा, लेकिन उनका एक सोशल डविलप्मेंट, उनका एक पसनाइटि डविलप्मेंट भी साथ-साथ मदद करेगा और साथ-साथ में फ़र्दर करियर Adult क्या करना है, कौन सा करियर मुझे चूज़ करना है, इस में भी जो है, महत् उन्हें सुजाव दिये उन्होंने और आशा करता हूं कि ये पूरो अवसाइख शिक्षा का मॉडूल हम बहुत अच्छे ढंक से हमारे देश में अलग-अलग स्कूलों में इंप्लिमेंट कर सकेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद है नमस्कार